दोस्तों, क्या हो अगर एक Anjan virus पूरे देश में फैल जाए जिससे इन्फेक्टेड होकर लोग ज़ॉम्बी तो नहीं बने, बल्कि उनमें इतना ज़्यादा गुस्सा आ जाए कि वो एक दूसरे को मार कर खाने लगे, तो उन लोगों के साथ क्या होगा? आज की जो वीडियो हमारी सस्पेंस से काफ़ी ज़्यादा भरी हुई है। कहानी के अंदर हमको डेन नाम का एक लड़का दिखाया जाता है जिसकी याददाश्त पूरी तरीके से चली जाती है। तो आइए बिना किसी देरी के करते हैं हमारी आज की कहानी को स्टार्ट। कहानी की शुरुआत में हम डेन नाम के एक लड़के को देखते हैं। जब उसकी आँख खुली तो वो शहर में गया। शहर में सारी चीज़ें टूटी फूटी पड़ी थी एंड सड़क पे कोई भी नहीं था। अब डेन की समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था कि उसके साथ ये सब कुछ क्या हो रहा है। अब इसी दौरान हम लीसा नाम की एक लड़की को देखते हैं और उसका दोस्त बेन को देखते हैं, जो कि इस कंडीशन में भी अपने लिए कुछ खाने का बंदोबस्त करने के लिए बाहर निकले थे। तभी इन दोनों को एहसास होता है कि कोई इनकी तरफ़ बहुत तेज़ी से भागता हुआ आ रहा है, तो ये दोनों छुपने लगते हैं, लेकिन वो कोई और नहीं बल्कि डैन ही होता है। जैसे ही डैन बेन और लीसा के पास पहुँचता है तो उन दोनों को पता चलता है कि ये तो वायरस से इन्फेक्टेड नहीं है। अब बेन और लीसा कुछ भी सोच पाते उससे पहले एक इन्फेक्टेड आदमी आकर बेन पर हमला कर देता है। ये सब कुछ देखकर लीसा बहुत ज़्यादा डर जाती है। कुछ समय बाद वो इन्फेक्टेड इंसान बेन को पूरी तरीके से मार देता है। अब हम देखते हैं कि इन्फेक्टेड इंसान डैन और लीसा के पीछे पड़ चुका है उन दोनों को मारने के लिए। अब हमको जहाँ पर पता चलता है कि इन्फेक्टेड इंसान और किसी की तरह नहीं बल्कि ज़ॉम्बी की तरह लग रहा है। अब उस इन्फेक्टेड इंसान ने डैन को दबोच लिया है, लेकिन तभी लीसा पासी का डंडा उठाती है और उस ज़ॉम्बी को मार देती है और लीसा जहाँ पर डैन की जान बचा लेती है। लेकिन ये सब कुछ देखने के बाद डैन बिल्कुल पागल सा हो जाता है, क्योंकि उसको पता नहीं होता कि उसके साथ ये सब कुछ क्या हो रहा है। इसी बीच डैन को आवाज़ आती है कि कई सारे ज़ॉम्बी उसके पास आ रहे हैं। ये सब कुछ सुनने के बाद डैन और लीसा जहाँ से भागते हैं और एक घर में छुप जाते हैं। दरअसल इस घर में लीसा कई लोगों के ग्रुप के साथ रहती थी और बेन और वो खाने पीने की तलाश में बाहर गए थे। यहाँ पर हम लीसा के अलावा Kate, Mary, Sam, Stephen, Jens and Max को भी देखते हैं, जिसमें से सैम डैन को देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं होता। जब लीसा सबको बताती है कि बेन मर चुका है तो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाते हैं। दरअसल इस पूरे शहर में सिर्फ़ यही लोग बचे हैं जो कि ज़ॉम्बी वायरस से इन्फेक्टेड नहीं है। अब सैम डैन से पूछता है कि तुम कहाँ रहते हो और तुम कहाँ से आए हो। अब डैन बोलता है कि मुझको कुछ भी याद नहीं है, जब मुझको होश आया तो मैं एक बीच के किनारे बेहोश पड़ा था। डैन को ऐसा देखकर कैट उसको ऊपर वाले कमरे में ले जाती है। अब हमको दिखाया जाता है कि कुछ आदमी सोल्जर्स डैन को बीच पर ढूंढ रहे हैं, जहाँ पर डैन को कुछ भी याद नहीं होता। अब कैट डैन को बताती है कि पता नहीं ये वायरस कहाँ से आया और पूरे देश में फैल गया, शायद अब पूरे देश में हम ही लोग हैं जो इस वायरस से इन्फेक्टेड नहीं है। अब कैट डैन से बोलती है कि मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आता कि तुम इस वायरस से इन्फेक्टेड कैसे नहीं हुए। दरअसल इस शहर में जितने भी लोग वायरस से इन्फेक्टेड नहीं हुए, या तो वो कैंप में पहुँच गए या तो फिर वो रास्ते में ही मारे गए। अब जो वायरस सभी में फैल जाएगा और अगर कोई इन्फेक्टेड इंसान किसी इंसान पे हमला कर देता है तो बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि अब वो इन्फेक्टेड नहीं होगा, जहाँ उसकी जान बच जाएगी। अब डैन को सपना आता है और सपने में डैन को एक अजीब सी जगह दिखाई देती है और एक सड़क पे वो भाग रहा होता है। इतने में ही डैन की नींद खुल जाती है। अब डैन को नींद नहीं आ रही होती है तो वो अपने ग्रुप के लोगों के पास पहुँच जाता है, जहाँ पर वो सब बात कर रहे होते हैं कि हम इन्फेक्टेड इंसानों से कैसे बचें। अब डैन जैसे ही दरवाजे से बाहर देखता है तो एक infected zombie उनके ऊपर हमला कर देता है और गेट को बहुत ज़ोर से पीटने लगता है। अब सभी ग्रुप के लोग ऊपर वाले माले पर चले जाते हैं एंड उस ज़ॉम्बी के सिर पर भारी भारी चीज़ों को फेंकने लगते हैं, जिस कारण ज़ॉम्बी बेहोश हो जाता है। अब जो लोग जब नीचे आके देखते हैं तो इन लोगों को पता पड़ता है कि ये ज़ॉम्बी तो मर चुका है। अब सभी लोग मिलकर उस ज़ॉम्बी की बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए चले जाते हैं ताकि और ज़ॉम्बी इनके पास नहीं आए। तभी इन पर एक ज़ॉम्बी अचानक से हमला कर देता है, जिसे चादर से ढककर खपाखप चाकू मार के मार देते हैं। सब कुछ डैन वहाँ दूर खड़ा होकर सब कुछ देख रहा था। जब ये दोनों ज़ॉम्बी मर जाते हैं तो सारे लोग मिलकर इनकी डेड बॉडियों को ठिकाने लगाने के लिए एक जगह पर जाते हैं और वहाँ पर दो, दोनों बॉडियों को रख देते हैं। वहीं पर दूसरी ओर सोल्जर्स पूरे शहर में दाखिल होकर डैन को चारों तरफ़ से ढूँढने लगते हैं। अब हम सैम की बहन मैरी को देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा गुस्से में है क्योंकि उसका कुछ सामान खो गया है। अब सभी लोगों को मैरी पे शक होता है कि हो सकता है कि ये वायरस से इन्फेक्टेड हो गई है तो सैम अपनी बहन को एक कमरे में लेकर जाता है और उसके साथ बैठता है। अब सैम मैरी से कुछ सवाल पूछता है लेकिन वो उसके जवाब नहीं देती। अब सैम ज़बरदस्ती मैरी की आँखों को पकड़ता है और देखने लगता है कि उसकी आँखें तो लाल हैं और वो किसी इन्फेक्टेड इंसान की तरह हमला कर रही है। इसीलिए सारे लोग मिलकर मैरी के हाथ पाँव को बाँध देते हैं। अब सभी लोग एक जगह पर इकट्ठे होते हैं और ये सोचते हैं क्या हम मैरी को मार दे, क्योंकि अगर वो इन्फेक्टेड होगी तो वो हम पर हमला करेगी। भाई अब आप लोगों को क्या लगता है, क्या ये सब लोग मिलकर मैरी को मार देंगे और डैन का आखिर राज क्या है? क्यों उसको पूरे आर्मी सोल्जर शहर में चारों तरफ़ से ढूंढ रहे हैं? आखिर डैन ने ऐसा किया क्या है? वो सब कुछ देखेंगे हम इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। अगर आप लोगों को ये वीडियो जरा भी पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में जाके पार्ट दो कमेंट कर दो।